नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने विधायकों की अयोग्यता मामले पर बयान दिया है। उन्होंने मराठी मीडिया को दिए इंटरव्यू में कहा कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को अयोग्य नहीं ठहराया जाएगा, उनका केस मजबूत है। अगर ऐसा हुआ भी तो वो अपना कार्यकाल बतौर मुख्यमंत्री ही पूरा करेंगे। हम उनका पद बरकरार रखने के लिए उन्हें एमएलसी के रूप में चुन लेंगे। वहीं विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर अयोग्यता मामले पर चर्चा के लिए रविवार 29 अक्टूबर को दिल्ली रवाना हो गए। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने 17 अक्टूबर को विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर को अंतिम मौका देने की बात कही थी। कोर्ट ने कहा था कि विरोधी उद्धव ठाकरे की तरफ से जो याचिकाएं दायर की गई है उस पर फैसला लेने के लिए स्पीकर वास्तविक समय सीमा निर्धारित करें। अयोग्यता की याचिकाओं पर जल्द निर्णय लिए जाने की जरूरत है। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर ने 17 अक्टूबर को बागी शिवसेना विधायकों को अयोग्य ठहराने की मांग वाली याचिकाओं पर कहा था कि यह सुनिश्चित करने की जरूरत है कि किस घटनाक्रम को असंवैधानिक माना जाए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।